Om Shanti. आज 22 अक्टूबर 2023 बाबा के अव्यक्त महावाक्य हैं। ये रिवाइज कोर्स है 16 फरवरी 1996 का। तो इस मुरली में बाबा ने मुरली के सार में कहा, डायमंड जुबली वर्ष में विशेष अटेंशन देकर समय और संकल्प के खजानों को जमा करो। डायमंड जुबली वर्ष में विशेष अटेंशन देकर समय और संकल्प के खजाने को जमा करो। बाबा ने मुरली में खजानों को जमा करने के लिए समझाया है। तो बाबा समझाते आगे, बाबा कहते आज त्रिमूर्ति रचता शिव बाप बच्चों को तीन बधाइयां दे रहे हैं। तीन बधाइयां कौन सी? एक शिव जयंती की, दूसरी डायमंड जुबली की, तीसरी वर्तमान समय उमंग उत्साह से सेवा करने की बधाई। ये तीनों प्रकार की बधाइयां बाबा ने बच्चों को दी। फिर बाबा कहते ये अलौकिक जयंती सारे कल्प में कभी नहीं मनाई जाती है, है ना। शिव जयंती जो होती है, बाबा कहते पूरे कल्प में ऐसी कभी नहीं मनाई जाती है, क्योंकि सारे कल्प में चाहे देवात्मा हो, चाहे महात्मा हो, चाहे साधारण आत्माएं हो, लेकिन आत्माएं आत्मा की जयंती मनाती है। लेकिन यहाँ पर आप श्रेष्ठ आत्माएं किसकी जयंती मनाते हो? परमात्मा की। और परमात्मा आत्मा बच्चों की मनाते हैं, है ना। तो कितनी विचित्र बात है, हम परमात्मा की जयंती मनाते हैं और परमात्मा पिता बच्चों की मनाते हैं। बाबा कहते तो पद्मा पदम गुना भाग्यवान आत्मा हो, ऐसे कभी अपने श्रेष्ठ भाग्य को आपने स्वप्न में भी नहीं सोचा होगा। बाबा कहते नहीं सोचा होगा ना, तो कितना लकी हो। तो अंदर में हमेशा ये गीत गाते रहो, वाह मेरा भाग्य। और बाप भी ये गीत गाते हैं, वाह बच्चों का भाग्य। तो बाबा ऐसे भाग्य की सराहना कर रहे हैं बच्चों की। फिर बाबा ने आगे कहा कि बाप दादा हर एक बच्चे की विशेषता को देखते हैं, चाहे संपूर्ण नहीं बने हैं, पुरुषार्थी हैं, लेकिन ऐसा एक भी बाप का बच्चा नहीं है जिसमें कोई विशेषता नहीं। बाबा कहते मेरे सब बच्चों में विशेषता है। सबसे पहली विशेषता क्या?
कि कोटों में कोई के लिस्ट में तो आ गए ना, है ना, इतनी करोड़ों आत्माएं हैं, उनमें से कोई है विशेष है, उस लिस्ट में आ गए। और दूसरा ये कि बड़े से बड़ी तपस्वी जो महान आत्माएं हैं, जो 16,108 जगत गुरु भी हैं, चाहे शास्त्रवादी हैं, चाहे महान मंडलेश्वर हैं, लेकिन बाप को नहीं जाने, है ना। भले कितना भी तप किया लेकिन बाप को नहीं अगर जाने, तो बाबा कहते बाप के सभी बच्चे तो बाप को जानते हैं ना, तो कितना बड़ा भाग्य हुआ। तो बाप को जानना ये कितनी बड़ी विशेषता है। और दिल से मेरा बाबा भी कहते हो ना, बाबा पूछते दिल से मेरा बाबा भी कहना आ गया ना, तो अधिकारी हो गए। जिसने बाप को परख लिया, पहचान लिया, तो पहचानना ये भी बुद्धि की विशेषता हुई, ठीक है, परखने की शक्ति की विशेषता हुई। तो बाबा ने तीन विशेषताएं बच्चों की बताई। पहला कि विशेष आत्माओं की कोटों में कोई आत्माओं की लिस्ट में आ गए, और दूसरा कि जो संत महात्मा महान मंडलेश्वर भी है उनसे भी नंबर वन में आ गए, और तीसरा कि बुद्धि का कमाल, बुद्धि की विशेषता मिली है और परखने की शक्ति की क्वालिटी है, इसलिए बाप को परख लिया। तो ये तीन विशेषताएं बाबा ने बच्चों में देखी और इनका बहुत महिमा की। आगे बाबा ने शिवरात्रि का रहस्य बताया। बाबा कहते आपके लिए रात्रि है क्या? ये अमृत वेला है। आप तो रात्रि से निकल गए, या थोड़ी थोड़ी रात्रि अभी है, या रात्रि छुट्टी ले गई है, क्या कहेंगे? तो बाबा ने पूछा कि अभी अंधकार है अंदर में कि खत्म हो गया? अमृत वेला सदा वरदान का समय है, तो आपको रोज वरदान मिलना ही है और मिलता ही है, ठीक है। तो बाबा कहते तो आप तो क्या कहते हो, बाप आता रात्रि में है, लेकिन हमारे लिए अमृत वेला, गोल्डन मॉर्निंग, डायमंड मॉर्निंग हो गई। तो ऐसे वरदानी स्वरूप अपना देखते हो ना। बाबा बच्चों को कह रहे हैं ऐसे वरदानी हो ना, माया वरदान भुला तो नहीं देती है। माया तो लास्ट घड़ी तक आएगी। माया का काम क्या है आना, और आपका काम क्या है दूर से भगाना। तो बाबा कहते या फिर आ जाओ उसको बिठाओगे, है ना, टाइम उसमें वेस्ट करोगे, ये तो नहीं करोगे ना। माया आए आपको हिलाए फिर आप उसको भगाओ तो टाइम वेस्ट हो जाएगा। बाबा ने माया के बारे में समझाया कि बाबा कहते माया आती है ना तो बच्चे बहुत टाइम वेस्ट करते हैं, माया को बैठाने की आदत डाल देते हैं। बाबा ने एग्जाम्पल दिया कि जैसे कोई पशु को, जानवर को अपने घर में आने की आदत डाल दो तो तंग होकर फिर भगाओ, है ना, लेकिन उसको तो आदत पड़ गई, तो ऐसे ही माया को भी आदत पड़ गई है। तो बाबा सुनाते कि कई बच्चों में तो माया को चाय पानी पिलाने की भी आदत है। चाय पानी कौन सा पिलाते हैं? अब माया का चाय पानी बाबा बताते, माया चाय पानी कैसे लेती है? बोलेंगे क्या करूं, कैसे करूं, अभी तो पुरुषार्थी हूँ, अभी तो संपूर्ण बने नहीं है, आखिर में हो जाएंगे। तो ये क्या है? बाबा कहते ये जो संकल्प है ना, ये माया का चाय पानी है। तो वो देखती है कि चाय पानी तो यहाँ मिलता है, तो किसी को भी अगर बाबा कहते चाय पानी मिले, कहते वो क्यों नहीं फिर आएगा, जरूर आएगा ना। तो क्या करते हो, माया को चाय पानी पिलाते हो। बाबा कहते माया की बड़ी खातिरी करते हैं, कुछ नमकीन कुछ मीठा भी खिला देते हैं। और फिर क्या करते हो, फिर माया से तंग होकर के बाबा को बोलते हैं, बाबा आप ही ना माया को भगाओ। बाबा कहते आने आप देते हो और भगाए बाबा, क्यों आने क्यों देते हो? माया बार बार क्यों आती है? हर समय हर संकल्प करते त्रिकालदर्शी की सीट पर सेट क्यों नहीं होते हो? बाबा बच्चों से पूछते हैं क्यों नहीं बनते त्रिकालदर्शी, क्यों नहीं हर समय हर संकल्प ध्यान रखते हो? त्रिकालदर्शी माना क्या? पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर को जानने वाला। तो क्यों क्या में क्यों पड़ जाते हो? त्रिकालदर्शी होने कारण पहले से ही जान लेते ना, ये सारी बातें होनी ही है। चाहे स्वयं द्वारा, चाहे औरों द्वारा, चाहे माया द्वारा, चाहे प्रकृति द्वारा, सब प्रकार से परिस्थितियां तो आएंगी और आनी ही है। लेकिन बाबा ने कहा स्वस्थिति शक्तिशाली है तो परिस्थिति उसके आगे कुछ नहीं है। परिस्थिति बड़ी या स्वस्थिति बड़ी? तो स्वस्थिति बड़ी है ना। तो बाबा कहते कभी स्वस्थिति बड़ी हो जाती, कभी परिस्थिति बड़ी हो जाती। तो इसका साधन है, एक तो आदि मध्य अंत तीनों काल चेक करो, समझकर फिर कुछ करो। स्वस्थिति ऊंची रखने के लिए क्या कहते बाबा, आदि मध्य अंत को चेक करो, फिर कोई कार्य एक्शन में लाओ। सिर्फ वर्तमान नहीं देखो, सिर्फ वर्तमान देखते हो तो कभी परिस्थिति ऊंची हो जाती, कभी स्वस्थिति। दुनिया में भी कहते हैं पहले सोचो फिर करो, नहीं तो सोच कर नहीं किया तो पीछे क्या होगा, पछताना पड़ेगा। ऐसे नहीं करते, ऐसे करते तो पीछे सोचना पड़ेगा। पीछे सोचना माना पश्चाताप करना, और पहले सोचना ज्ञानी तो आत्मा का गुण है। ठीक है, बाबा कहते द्वापर कलयुग में तो क्या किया, पश्चाताप ही किया ना।
अब संगम युग पर पश्चाताप ना करो, ज्ञानी तू योगी तू आत्मा बनो। ऐसा अपने को बनाओ जो अपने आप में मन में एक सेकंड भी पश्चाताप ना हो। देखो बाबा ने माया के लिए कितना समझाया कि कैसे कैसे माया आती है, कैसे बच्चे चाय पानी पिलाते हैं और फिर छूटते नहीं हैं। तो छूटने के लिए तरीका समझा दिया, क्या करना है, त्रिकालदर्शी स्थिति में स्थित होकर के रहना है और कोई भी कार्य सोच समझ कर करना है। आगे बाबा ने ध्यान खिंचवाया दो खजाने जमा करने पर विशेष। पहला खजाना है समय का, दूसरा खजाना है संकल्पों का। तो बाबा कहते कि हर दिन संकल्प श्रेष्ठ शुभ कितना जमा हुआ ये चेक करो, क्योंकि पूरे कल्प के लिए जमा करने की बैंक अभी खुलती है। सतयुग में ये बैंक जमा की बंद हो जाएगी, है ना, जो बाबा ने बैंक खोली अभी जमा हो जाएगी। ये बैंक भी नहीं होगी जो बाबा ने अभी हमारे लिए खोली, इंश्योर करने के लिए हमारा सब कुछ, ताकि बाबा पूरा कल्प के लिए रिटर्न कर सके। और दूसरी बैंक जो आजकल है वो भी नहीं होगी। इतना धन आपके पास होगा जो किसी से भी कुछ लेने की आवश्यकता नहीं होगी। इतना भरपूर करेंगे बाबा। बैंक में क्यों रखते हैं? एक तो सेफ्टी, दूसरा ब्याज मिलता है। कई बहुत होशियार होते हैं जो ब्याज से चलते रहते हैं, दुनिया में ऐसे होते हैं ना कई। और बाबा कहते इस समय तो अगर ऐसे होशियार बने तो वो बहुत अच्छे हैं, जमा करते हैं ना, लेकिन बाबा की बैंक में जमा करे ताकि इतना ब्याज मना इतना पुण्य का खाता जमा हो जाए जिसको हम पूरा कल्प खा सकें। लेकिन बाबा कहते ब्याज किस तरह लगाते हैं वो देखना है। तो सतयुग में ना ये बैंक होगी, ना रूहानी खजाने जमा करने की बैंक होगी, दोनों ही बैंक नहीं होगी। तो इस समय का एक पदम गुना करके देने की बैंक है जो बाबा ने खोली है, लेकिन एक जमा करेंगे तब पदम मिलेगा, ऐसे नहीं, हिसाब है। बाबा कहते डायमंड जुबली में सच्चे डायमंड बनना ही है। कभी संकल्प आता है कि पता नहीं हम बनेंगे या नहीं बनेंगे, पता नहीं, पता नहीं। बाबा कहते आता है क्या भी हो त्याग करना पड़े, तपस्या करनी पड़े, निर्माण बनना पड़े, कुछ भी हो जाए, मुझे जरूर बनना है। बाबा कहते बनकर ही दिखाओ, चाहे त्याग करना पड़े, तपस्या करनी पड़े, निर्माण बनना पड़े, लेकिन बन के दिखाओ, इस पर अटेंशन जरूर दो। तो बाबा ने पूछा बोलो हाँ जी या ना जी? हम्म, तो बाबा कहते हाँ जी कहना तो बहुत सहज है, हाँ जी बनना इसमें अटेंशन देना है। बाबा ने अटेंशन खिंचवाया। तो बाबा ने तरीका बताया कि कैसे हम पद्मा पदम अपना भाग्य जमा कर सकते हैं। तो उसमें पहला त्याग कौन सा? मैं शब्द का त्याग। ये मैं शब्द है बहुत पुराना, लेकिन आजकल के बहुत रॉयल रूप का हो गया है। ये मैं शब्द समाप्त हो, भाषा में भी बाबा बाबा शब्द आ गया है। क्या कह रहे हैं बाबा? मैं की जगह क्या शब्द बोल देते हैं? बाबा। बाबा कहते कहने में देखो साधारण बात है, मैं योग्य हूं ना, तो यज्ञ हूं तो सल्वेशन या सेवा उसी प्रमाण मिलनी चाहिए। मैं योग्य हूं, मैं करती हूं। तो बाबा कहते तो ये राइट है। बाबा कहते कोई बात कहते हो तो मैं शब्द तो आएगा ही ना कि मैं ये करती हूँ, ये मैं योग्य हूँ, मैं शब्द तो आएगा, लेकिन मैं पन में अगर चले गए तो बाबा कहते वो है रॉन्ग, वो चीज़ रॉन्ग है। कहने में तो आएगा ना मैं करती हूँ, मैं राइट हूँ, मैं रॉन्ग हूँ, मैं शब्द तो यूज़ करना ही पड़ेगा, लेकिन मैंपन नहीं। तो बाबा ने कहा मैंपन की जगह ये देखो बाबा करता है, आप नहीं करती हो। तो बाप है करावनहार, लेकिन करनहार तो आप ही हो ना। तो मैं कहना रॉन्ग हुआ क्या? तो अगर देही अभिमानी बन मैं आत्मा हूं, इस स्मृति से मैं शब्द यूज करते हो तो राइट है, लेकिन मैं शब्द बॉडी कॉन्शियस के रूप से अगर यूज करते हो तो रॉन्ग है। तो अभ्यास करो, जब भी मैं शब्द कहते हो तो मैं कौन? वास्तव में मैं है ही आत्मा। शरीर को मेरा कहते हो ना, तो मैं शब्द आत्मा के लिए यूज किया जाता, तो आत्म अभिमानी हो जाओ तो बाप की याद स्वतः आ जाएगी, है ना। तो बाबा कहते हूं ही आत्मा ना, ये अभ्यास डाल लो। जैसे उल्टा अभ्यास पक्का हो गया, नेचुरल हो गया है ना, तो जब मैं शब्द बोलते हो तो अपना नाम रूप स्मृति में आ जाता है। मैं कौन हूँ, मैं फलानी हूँ, तो ये नेचुरल हो गया ना, सोचना नहीं पड़ता। तो ये उल्टे भाव से मैं पन का शब्द जो यूज करते हो तभी उसका रिजल्ट, उसमें मेहनत ज़्यादा और प्राप्ति कम होती है।
तो बाबा कहते कई बच्चे कहते हैं हम तो बहुत सेवा करते हैं, बहुत मेहनत करते हैं, लेकिन प्राप्ति इतनी नहीं होती। तो बाबा कहते इसका कारण क्या है? क्या कारण है? बाबा कहते इसका क्या बाप मदद नहीं करता? किसको ज्यादा किसको कम देता है? ऐसा है क्या मतलब हुआ? आप जो कहते हो सफलता नहीं मिली तो क्या मतलब हुआ? तो बाबा ने कहा या तो बॉडी कॉन्शियस वाला मैपन आया हुआ है, या कभी-कभी सेवा साथियों से ईर्ष्या आ जाती है। उस ईर्ष्या के कारण जो दिल से सेवा करनी चाहिए वो दिमाग से करते हो, दिल से नहीं। और फल मिलता है दिल से सेवा करने वालों को। कई बच्चे दिमाग यूज करते हैं, लेकिन दिल और दिमाग दोनों को बैलेंस मिला के यूज करो। दिल और दिमाग दोनों का बैलेंस। दिमाग मिला है उसको कार्य में लगाना है, बहुत अच्छा, लेकिन सिर्फ दिमाग नहीं, दिल और दिमाग दोनों का बैलेंस। जो दिल से करते हैं तो दिल से करने वालों के लिए बाप की याद सदा ही सहज है। वो बाप को सदा सहज याद कर सकते हैं। सिर्फ दिमाग से जो करते हैं, थोड़ा टाइम दिमाग में याद रहेगी, बाबा ही कराने वाला है, हाँ बाबा ही कराने वाला है, हाँ बाबा ही कराने वाला है। थोड़ी देर बाद दिमाग से काम किया तो मैं बना गया। इसलिए दिल और दिमाग का दोनों का बैलेंस चाहिए। ठीक है, तो मैं शब्द कैसे यूज करना है बाबा ने समझा दिया। और मैं शब्द में ईर्ष्या आने का भी कारण बाबा ने बताया। मैं अगर होगा तो ईर्ष्या भी आएगी, या बॉडी कॉन्शियस भरा पड़ा है तो भी, तो ये सेवा में विघ्न है। इनको निकालने का साधन बाबा ने बता दिया कि दिल और दिमाग दोनों का बैलेंस बना करके सेवा करो। फिर आगे बाबा ने कहा कि विशेष बचत का खाता जमा करो। बाबा कहते कि ऐसा नहीं कि सारा दिन मेरे से कोई ऐसी बात ही नहीं हुई, किसी को मैंने दुख ही नहीं दिया, किसी से कुछ खिटपिट नहीं हुई, अर्थात गंवाया नहीं। ये तो बात अच्छी है, गंवाया नहीं है, लेकिन जमा कितना किया है। बाबा ने कहा सेवा भी की तो अपनी रूहानियत से सेवा में सफलता प्राप्त की, सफलता जमा की, तो सेवा में समय प्रमाण अच्छी बात की ना, सेवा की, बहुत अच्छा। सेवा की विधि क्या है ये भी देखना है। कई कहते हैं हम तो सारा दिन इतनी सेवा करते हैं, इतना बिजी रहते हैं, हमें अपने टाइम का पता ही नहीं चलता। बाबा कहते बहुत अच्छा है, बिजी रहते हैं, बहुत अच्छा, लेकिन सेवा का प्रत्यक्ष फल जमा हुआ?
कि सिर्फ मेहनत की, सेवा में समय आठ घंटा लगाया, लेकिन आठ घंटे की सेवा जमा भी हुई, क्या जमा हुआ है ना। सेवा कितना की, किस तरीके से की, ये भी नोट बाबा कहते करो। समय नहीं गिनो कितना समय की, बाबा कहते जमा कितना हुआ, या भागदौड़ी की, या समय सोचने में ही गया। तो जमा क्या करना है, सेवा के दौरान किस बात पे अटेंशन रखना है। बाबा कहते श्रेष्ठ संकल्प, शुभ भावना, शुभ कामना के संकल्प जमा होते हैं, है ना। सेवा बहुत करते हम, बहुत बिजी रहते हैं, बहुत भागा दौड़ी करते हैं, अपनी खैर खबर भी नहीं रहती, इतना हम सेवा करते हैं। लेकिन बाबा कहते उस समय चेक करो कि मेरे संकल्प श्रेष्ठ हैं, शुभ हैं, शुभ कामना से भरे हैं, तो जो हम सेवा कर रहे होंगे उसको बोलते हैं सेवा में सफलता। तो सारे दिन में जमा का खाता नोट करो। जब जमा का खाता बढ़ता जाएगा तो स्वतः ही डायमंड बन ही जाना है ना। तो अभी समय और संकल्प बाबा कहते ना अच्छे में ना बुरे में होते हैं। चार्ट क्या देते हैं बाबा को, ना अच्छा ना बुरा। बाबा हमने पूरा दिन किया किया ना अच्छा किया ना बुरा किया। तो बाबा कहते ये कौन सा चार्ट हुआ। बाबा कहते अभी जमा करेंगे, जमा करते जाएंगे तो सारा कल्प उसी प्रमाण राज्य भी करेंगे और पूज्य भी बनेंगे। चाहे द्वापर में आप साकार रूप में गिरती कला में होंगे, लेकिन जमा किया हुआ जो खाता है ना, उसके जड़ चित्रों की पूजा है। तो ये बाबा कहते नोट करो कि व्यर्थ व साधारण समय हमारा कितना जाता है, साधारण संकल्प कितने होते हैं। लेकिन एक अटेंशन रखना, अगर मानो आपका आज के दिन जमा का खाता बहुत कम है तो कम देख करके दिलशिकस्त भी नहीं हो जाना, और ही समझो कि अभी हमको चांस है, हम जमा कर सकते हैं। बाबा साथ में राहत भी दे रहे हैं, रहम भी बाबा को साथ साथ में आता है ना कि अगर जमा नहीं कर रहे हो तो आज से ही शुरू कर दो, अपने को उमंग तो साह में ले आओ, अपने आप से रेस करो, दूसरों से नहीं। अगर आठ घंटे जमा हुए तो कल दस घंटे जमा हो, दिल शिकस्त नहीं होना। जमा का खाता बढ़ाओ। अभी टू लेट का बोर्ड नहीं लगा है, बाबा कहते जब रिजल्ट अनाउंस हो जाता है फिर कुछ नहीं हो सकता, लेकिन अभी चलो पुरुषार्थ का मार्जिन मिला हुआ है, हम सभी बहुत बहुत पुरुषार्थ कर सकते हैं। तो बाबा कहते बहुत उमंग उत्साह से आगे बढ़ो, दिल शिकस्त नहीं होना है। ठीक है, आगे वरदान है, हर बात में कल्याण समझकर अचल अडोल महावीर बनने वाले त्रिकालदर्शी भव। हर बात में कल्याण समझकर अचल अडोल महावीर बनने वाले त्रिकालदर्शी भव। बाबा कहते कोई भी बात एक काल की दृष्टि से नहीं देखो, त्रिकालदर्शी होकर देखो। क्यों क्या के बजाय सदा ये संकल्प करो कि जो हो रहा है उसमें कल्याण है। जो बाबा कहे वो करते चलो, फिर बाबा जाने बाबा का काम जाने, जैसे बाबा चलाए वैसे चलो, तो उसमें कल्याण भरा हुआ है। इस निश्चय से कभी डगमग नहीं होंगे। संकल्प और स्वप्न में भी व्यर्थ संकल्प ना आए, तब कहेंगे अचल अडोल महावीर। स्लोगन है, तपस्वी वो है जो श्रीमत के इशारे प्रमाण सेकंड में न्यारा और प्यारा बन जाए। ये तपस्वी की निशानी है। जैसे हमारे सभी पूर्वजों में यही बहुत बहुत गुण रहे कि ये बहुत तपस्वी रहे, जैसे बाबा का इशारा मिला एक सेकंड में न्यारे और प्यारे बन गए। फिर चाहे वो कोई स्थान हो, चाहे वो कोई कार्य हो, है ना, जो ही बाबा ने डायरेक्शन दिया उस पर मान चलते गए। एक श्रीमत का इशारा जैसे मिला वैसे हो गए। तो ये तपस्वी की निशानी है कि एक सेकंड में न्यारा प्यारा बन जाना। ठीक है, ओम शांति।